नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बताया कि प्रवासी मजदूरों के लिए राशन के लिए 3500 करोड़ की सहायता दी जा रही है, जिसमें 8 करोड़ मजदूर को अगले दो महीना तक पाँच पाँच किलो चावल, गेहूं और एक किलो चना दिया जाएगा। यह सुविधा बिना राशन कार्ड वालों के लिए भी होगा। उन्होंने बताया कि ग्रामीण कोऑपरेटिव बैंक और आरआरबी को फसल ऋण आवश्यकता के लिए नाबार्ड बैंक को तीस हजार करोड़ रुपए की अतिरिक्त सहायता दी जाएगी, जो किसानों को इमरजेंसी में दिया जाएगा। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में 20 मई तक बारिश होती रहेगी। बंगाल की खाड़ी में डिप्रेशन के बनने के असर से झारखंड के विभिन्न क्षेत्रों में 20 मई तक बारिश होने की संभावना है। ऐसे में झारखंड में तीन से सात दिनों की देरी में मानसून पहुंचेगा। रांची केंद्र के निदेशक एस डी कोटाल ने बताया कि 15 मई को चक्रवाती तूफान उठेगा, जिसका असर 16 मई को झारखंड में दिखेगा। मजदूरों ने 12 दिन में छः लाख पचासी हजार कराया पंजीकरण। खबरों के अनुसार Hemant Soren द्वारा पोर्टल बनाया गया है, जिसके जरिए लोग अपने घर लौट रहे हैं। मुख्यमंत्री ने ट्वीट कर बताया कि वापसी के लिए छः लाख पचासी हजार लोगों ने पंजीकरण कराया है। इन पंजीकरण में सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटका के मजदूर सम्मिलित हैं। उन्होंने बताया कि सबसे ज़्यादा पंजीकरण चार मई को कराया गया। झारखंड में आज 22 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जिसमें पलामू से सात, रांची से पाँच, जमशेदपुर से एक, कोडरमा से एक और हजारीबाग से आठ हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक सौ इक्यासी से बढ़कर 203 हो गई, जबकि सतासी लोग स्वस्थ हुए और तीन की मृत्यु हुई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बयासी हजार हुई, जबकि सत्ताईस हजार नौ सौ उनहत्तर लोग स्वस्थ हुए और छब्बीस सौ उनचास लोग की मृत्यु हुई। रेल ट्रेनों के फेरे बढ़ाने में सरकार और विपक्ष उलझे। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री और विपक्ष के बीच युद्ध छिड़ गया है। सीएम Hemant Soren जहां हर झारखंडी को सकुशल वापस लाने की बात दोहराते हुए अधिक से अधिक ट्रेनों को झारखंड में परिचालन को लेकर भाजपा को केंद्र सरकार से निवेदन करने को कहा, तो वहीं भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी हेमंत के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि इस मामले में विलंब कौन कर रहा है, जबकि रेल मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट कर बताया कि जितनी चाहिए राज्य को ट्रेन दी जा सकती है। झारखंडी के लौटने तक चैन से नहीं बैठ सकता सीएम। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि आपकी सरकार अन्य राज्यों में फंसे हर झारखंडी को घर वापस लाने के लिए कृत संकल्प है। जब तक सभी न लौट जाएं हम चैन से नहीं बैठ सकते। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार रेलवे और केंद्र सरकार के साथ बैठक कर घर लौटने के इच्छुक झारखंडी को जल्द से जल्द लाने का प्रयास कर रही है।
झारखंड में खुलेंगी शराब की दुकानें। खबरों के अनुसार सरकार ने फैसला कर लिया है कि शराब की होम डिलीवरी नहीं होगी, बल्कि शराब की दुकानों को खोले जाएगा और दुकानों को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ऑनलाइन टोकन से शराब बिक्री शुरू करने के लिए अनुमति दी जाएगी। उत्पाद विभाग ने कहा है कि तैयारी पूरी हो चुकी है, राज्य सरकार का दिशा निर्देश मिलते ही शराब की बिक्री शुरू कर दी जाएगी। एक जून से शुरू होंगे स्कूल, एक साथ बच्चे नहीं आएंगे। खबरों के अनुसार लॉकडाउन के बाद खुलने वाले राज्य के सरकारी स्कूलों में शैक्षणिक सत्र छोटा होगा, जो कि 15 जून 2020 से 31 मार्च 2021 तक चलेगा। तथा सरकार ने दिशा निर्देश दिए हैं कि सभी बच्चों को एक साथ एक दिन स्कूल नहीं बुलाया जाएगा। एक जून से कक्षा आठ, दस व बारहवीं के विद्यार्थी को विद्यालय बुलाया जाएगा तथा एक कक्षा में पंद्रह बच्चा ही बैठाए जाएंगे। तमिलनाडु और केरल में फंसी है झारखंड की 500 से अधिक बेटियां। खबरों के अनुसार लॉकडाउन के कारण तमिलनाडु में 300 और केरल में 200 से अधिक झारखंड की बेटियां फंसी हुई हैं। सभी झारखंड सरकार से जल्द घर वापसी की गुहार लगाई है। उनका धैर्य धीरे धीरे टूटता जा रहा है। उनका कहना है कि जल्द मदद नहीं मिली तो हम लोग पैदल झारखंड लौटने पर मजबूर होंगे। ट्रेन सेवा 22 मई से शुरू, आज से टिकट बुकिंग चालू। खबरों के अनुसार रेलवे ने बताया है कि 22 मई 2020 से विशेष ट्रेन की यात्रा के लिए वेट लिस्टेड टिकट सीमित संख्या में जारी करना शुरू करेगी, जिसका आज से टिकट बुकिंग शुरू है। झारखंड सरकार सभी मजदूरों का किराया वहन कर रही है और करेगी। खबरों के अनुसार झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि अन्य राज्यों में फंसे हर एक झारखंडी को घर वापस लाने के लिए सरकार कृत संकल्पित है। सभी मजदूर श्रमिक बंधुओं का किराया भी सरकार वहन कर रही है और आगे भी करेगी। झारखंड के ग्यारह आईएएस का तबादला। खबरों के अनुसार झारखंड सरकार ने भारतीय प्रशासनिक सेवा के ग्यारह अधिकारियों का तबादला कर दिया है। योजना सह वित्त विभाग के अपर मुख्य सचिव के के खंडेलाल को अगले आदेश तक विकास आयुक्त के पद पर नियुक्त किया गया है। इसी तरह सभी अधिकारियों का तबादला किया गया। हजारीबाग के मजदूरों ने होम क्वारंटाइन का किया विरोध। खबरों के अनुसार हजारीबाग के बड़कागांव प्रखंड में प्रवासी मजदूरों के वापस आने से हड़कंप मच गई है। वैसे मजदूर जो होम क्वारंटाइन में रखे गए हैं, उनको लेकर मोहल्ले के लोग झगड़ा करते नजर आ रहे हैं और गांव के प्रतिनिधि चुप साधे बैठी हुई है। गढ़वा जिला उपायुक्त ने मजदूरों के लिए लॉन्च किया खैरियत पोर्टल। खबरों के अनुसार दूसरे राज्यों से लौटे प्रवासी मजदूरों की मदद के लिए गढ़वा जिला उपायुक्त हर्ष मंगला ने एनआईसी द्वारा विकसित खैरियत पोर्टल लॉन्च किया है। इसके द्वारा मजदूरों को स्वास्थ्य से पूरी जानकारी साझा की जाएगी और रोजगार की व्यवस्था भी की जाएगी।
बिरसा मुंडा एयरपोर्ट में उड़ान के लिए तैयारी शुरू। खबरों के अनुसार विमानों का परिचालन शुरू होने के संकेत मिलते ही बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पदाधिकारियों की बैठक हुई, जिसमें विमानों के परिचालन समेत अन्य बिंदुओं पर चर्चा हुई। इसमें यह सुनिश्चित किया गया कि विमानों का परिचालन शुरू होने पर यात्रियों को अधिक से अधिक सुरक्षा एवं सुविधा कैसे मुहैया कराई जाए। झारखंड में 31 मई तक लॉकडाउन बढ़ाने की मांग। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren के पास पत्र लिखकर मुस्लिम चेयरमैन ऑफ कॉमर्स ने लॉकडाउन की अवधि 31 मई तक बढ़ाने का आग्रह किया है। मुस्लिम चेयर के अध्यक्ष शकील अहमद ने पत्र के माध्यम से कहा है कि त्यौहार में लॉकडाउन हटाने से बाजार में भीड़ इकट्ठा हो जाएगी। दिल्ली से रांची पहुंची राजधानी एक्सप्रेस। खबरों के अनुसार 13 मई को दिल्ली से चली विशेष राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन रांची पहुंची। सभी यात्रियों की स्क्रीनिंग के बाद स्टेशन परिसर से बाहर जाने दिया गया। वहीं सभी को होम क्वारंटाइन में रहने की सलाह दी गई। सीपी सिंह ने कहा, जरूरतमंद को कभी भूखा नहीं रहने देंगे। रांची विधायक और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता सीपी सिंह ने 100 परिवारों के बीच मोदी आहार बांटा और कहा कि रांची विधानसभा के सभी मंडलों में संगठन के कार्यकर्ता मोदी आहार का वितरण कर रहे हैं। अब तक ग्यारह हजार लोगों को मोदी आहार दिया जा चुका है। किसी भी व्यक्ति को भूखा नहीं सोना होगा। झारखंड लौट रहे मजदूरों को रोजगार देने की संभावना तलाश रहे मुख्यमंत्री। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने संकट के दौरान झारखंड लौट रहे प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने की संभावना तलाश रहे हैं। श्री सोरेन के अधिकारियों ने बताया कि लाह की खेती को कृषि का दर्जा दे दिया जाए तो बड़े पैमाने पर रोजगार का सृजन हो सकता है। बोकारो जिला में एसडीएम ने पंचायतों के मुखिया संघ की बैठक। खबरों के अनुसार बेरमो अनुमंडल के एसडीएम नितिन कुमार सिंह ने सात पंचायतों के मुखिया के साथ बैठक की। बैठक में एसडीएम श्री सिंह ने कहा कि संक्रमण से बचाव में हम सबकी बड़ी भूमिका है। क्षेत्र में प्रवासी मजदूर काफ़ी संख्या में लौट रहे हैं, उनके साथ दुर्व्यवहार नहीं किया जाना चाहिए। प्रवासियों का निगरानी के लिए बनी त्रिस्तरीय कमेटी। खबरों के अनुसार मुख्य सचिव सुखदेव सिंह दूसरे राज्यों से 30 अप्रैल के बाद झारखंड आने वाले मजदूरों व छात्रों की निगरानी के लिए त्रिस्तरीय कमेटी का गठन किया। ग्रामीण, शहरी और थाना स्तर पर सूचना एकत्र करने के लिए अधिकारियों को जिम्मेदारी सौंपी गई, जिसमें ग्रामीण क्षेत्र में बीडीओ तथा शहरी क्षेत्र में नगर निकाय के पदाधिकारी सूचित करेंगे।
सब स्टेशनों में होगी बिजली कर्मियों की तैनाती। खबरों के अनुसार झारखंड में मौसम का रूप बदल गया है। ऐसे में तेज आंधी पानी को देखते हुए बिजली विभाग ने अलर्ट जारी करते हुए विद्युत सब स्टेशनों में बिजली कर्मियों की तैनाती की गई। अस्पताल में स्मार्ट ट्रॉली द्वारा पहुंचेगी मरीजों तक खाना और दवा। खबरों के अनुसार संक्रमण से बचने के लिए स्मार्ट मेडिकल ट्रॉली तैयार की गई है। इस ट्रॉली के माध्यम से अस्पताल में बिना किसी के संपर्क में आए मरीजों को दवा, खाना सहित कई सामान भेजे जा सकते हैं। ट्रॉली में कैमरा, माइक व स्पीकर भी लगा है। इस ट्रॉली में 25 केजी वजन उठाने तक क्षमता है, जो कि 12 वोल्ट डीसी मोटर द्वारा चलता है। सीएए के खिलाफ जेल गए लोगों की मदद करेगा मुस्लिम लीग। खबरों के अनुसार इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग की राष्ट्रीय कमेटी ने उन सभी लोगों को कानूनी और वित्तीय सहायता मुहैया कराएगी जो भाजपा सरकार ने सीएए के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करने पर जेल भेजा है। जेपीएससी रिजल्ट रद्द करने की मांग को लेकर अनशन। खबरों के अनुसार झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा छठी सिविल सेवा परीक्षा का फाइनल रिजल्ट रद्द करने को लेकर अभ्यर्थियों ने अनशन पर बैठ गया है। सभी अभ्यर्थी ने मोराबादी स्थित बापू वाटिका के समक्ष धरना दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.